तो आज शुरू करते हैं एक्सरसाइज 7.2 से question number 10। Find the area of a rhombus if its vertices are these taken in order. आपको एक रोम्बस का एरिया निकालना है जिसकी ये चार वर्टिसेस दे रखी हैं और ये चारों की चारों आपकी ऑर्डर में है। क्वेश्चन में हिंट भी दिया है आपको। एरिया ऑफ रोम्बस होता है is equal to half product of its diagonals, यानी डायगनल्स अगर हमें पता चल जाए रोम्बस के तो उनका प्रोडक्ट कर देंगे और उसे हाफ से कर देंगे मल्टीप्लाई, तो आपका आंसर आ जाएगा। तो बेसिकली सबसे पहले तो ये कि आप एक रफ जो है रोम्बस बना लें ताकि अपने वर्टिसेस को प्रॉपरली वहाँ पे ऑर्डर में लिख सकें। मैंने रोम्बस बनाया है, नाम रख लेते हैं कुछ इसका, ए बी सी और ये डी। और जो बुक में वर्टिसेस दी हुई है ना, इन्हें बिल्कुल प्रॉपर ऑर्डर में ही लिखना आप। यानी ए से शुरू करते हैं तो पहले ले लेता हूं मैं थ्री और ज़ीरो, फिर दूसरी वाली को बी ले लेते हैं फोर और फाइव, फिर तीसरी वाली को सी ले लेते हैं माइनस वन और फोर, चौथी वाली को डी ले लेते हैं, ये है माइनस टू और माइनस वन। अब ये तो हुई मेरी रोम्बस की वर्टिसेस। अब एरिया इसका निकलेगा डायगनल्स का प्रोडक्ट करने से। अब डायगनल्स की लेंथ कैसे निकलेगी? देखिए डायगनल क्या होता है, डायगनल एक लाइन सेगमेंट ही तो होती है और लाइन सेगमेंट के दोनों पॉइंट्स आपको दे रखे हैं। तो आपको याद हो तो सबसे पहली जो एक्सरसाइज है उसमें आपने यही तो सीखा था डिस्टेंस फॉर्मूला, कि किन्हीं दो पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस कितना है वो आपको इन दोनों पॉइंट्स से मिल जाता है, और वही था आपका डिस्टेंस फॉर्मूला। तो बेसिकली इस क्वेश्चन के अंदर आपका डिस्टेंस फॉर्मूला ही लगेगा। डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के एसी की लंबाई पता चलेगी, बीडी की लंबाई पता चलेगी, उसमें रोम्बस का फॉर्मूला लगा देंगे half D one into D two, आपका क्वेश्चन हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले निकालते हैं एसी, एसी ले लेते हैं, एसी की लेंथ फॉर्मूला लिख लेते हैं एक बार फिर से। एक क्वेश्चन में एक बार फॉर्मूला आप ज़रूर लिखें, डिस्टेंस फॉर्मूला होता है ये आपका। तो एसी की लंबाई निकलेगी इस फॉर्मूले से, plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। अब वैल्यू पुट करते हैं। देखिए जब आप ए सी ले रहे हैं तो ए वाली चीज़ें आपकी वन हो जाएंगी और सी वाली चीज़ें आपकी टू हो जाएंगी। यानी ये हुआ एक्स वन, ये हुआ वाई वन, ये होगा एक्स टू, ये वाई टू। तो एक्स टू हो गया माइनस वन और एक्स वन हो गया माइनस थ्री, इसका square plus Y two four हो गया और वाई वन ज़ीरो हो गया, तो फोर माइनस ज़ीरो का होल स्क्वायर। पुटिंग कर ली, अब जस्ट इसको सॉल्व करना है आपको। तो माइनस वन और माइनस थ्री हो गया माइनस फोर का होल स्क्वायर प्लस फोर और ज़ीरो, तो फोर माइनस ज़ीरो तो फोर ही होगा स्क्वायर।
अंडर रूट माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो ये सिक्सटीन ही आएगा, फोर का स्क्वायर करेंगे तो ये भी आपका सिक्सटीन ही आएगा। सिक्सटीन और सिक्सटीन मिलके थर्टी टू हो गया। अब थर्टी टू का अंडर रूट निकालने के लिए इसके आप प्राइम फैक्टर्स कर लीजिए। टू से करेंगे एटीन, सॉरी सिक्सटीन आएगा, और टू से करेंगे तो ये एट, टू से किया तो फोर, टू से किया तो टू और टू से किया तो वन। तो थर्टी टू जो बनता है आपका, ये two into two into two into two into two, यानी पांच बार टू से बनता है। और आपको पता है स्क्वायर रूट में दो चीज़ों का एक बाहर आ जाता है, तो इन दो से एक बाहर आ गया और इन वाले दो से एक बाहर आ गया। ये इसका पेयर नहीं बना, ये आपका अंडर रूट में ही रह जाएगा। सॉल्व करते हैं तो बाहर आ गया टू टू ज़ार फोर और अंदर आ गया रूट टू। तो फोर रूट टू जो है ये आपके ए सी की लेंथ आ गई। अब जैसे ए सी निकाला है बिल्कुल उसी तरह से आपको बी डी निकालना है, तो बी डी यहाँ निकाल देते हैं। फॉर्मूला फिर से लिख लेते हैं, आपका रिवीजन हो जाएगा। X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। अच्छा, अब जो बी वाली चीज़ें हैं ना आपकी, ये आपकी वन हो जाएंगी, यानी कि ये जो चीज़ें हैं ये आपका एक्स वन हो जाएगा, ये आपका वाई वन हो जाएगा, और डी वाली चीज़ें आपकी टू हो जाएंगी, ये एक्स टू हो जाएगा और ये वाई टू हो जाएगा। अब यहाँ से देख के आप इसमें वैल्यू पुट कर दें तो एक्स टू हो जाएगा आपका माइनस टू और एक्स वन है फोर, और ये फॉर्मूले का माइनस माइनस फोर का whole square plus Y two है माइनस वन और फिर वाई वन है फाइव, बीच में माइनस है फॉर्मूले का होल स्क्वायर। सॉल्व करते हैं तो माइनस टू और माइनस फोर हो गया, माइनस का सिक्स और इसका होल स्क्वायर प्लस ये दोनों मिलके भी माइनस का सिक्स हो गए होल स्क्वायर। जब कोई दो नंबर आपस में माइनस में होते हैं तो माइनस और माइनस चीज़ें आपस में ऐड हो जाती हैं। अब स्क्वायर करते हैं तो माइनस का जो स्क्वायर होता है वो भी पॉजिटिव आता है, तो सिक्स का स्क्वायर हो गया थर्टी सिक्स और ये प्लस में ही आएगा। इसी तरह से ये भी थर्टी सिक्स हो गया। इनको ऐड किया तो thirty six thirty six seventy two हो जाता है। अब सेवेंटी टू का स्क्वायर रूट निकालने के लिए आप सेवेंटी टू के पी एफ निकाल लें, प्राइम फैक्टर्स। टू से करेंगे थर्टी सिक्स आएगा, टू से करेंगे एटीन आएगा, एटीन टू से चला जाता है नाइन पे, और नाइन टू से नहीं होगा थ्री से होगा, यहाँ थ्री आ जाएगा और थ्री से करके ये वन आ जाएगा। तो रूट सेवेंटी टू को हम लिखेंगे तीन बार तो टू है, और दो बार आपका थ्री है। अब इसमें जो पेयर बनते हैं वो बाहर निकल जाएँगे। देखिए टू का पेयर बन रहा है, एक टू बाहर आ गया। थ्री का पेयर बन रहा है, एक थ्री बाहर आ गया। अंदर सिर्फ एक टू बच गया, तो ये अंडर रूट में ही रह जाएगा। और बाहर सॉल्व होके टू थ्री ज़ार सिक्स आ गया और अंडर रूट टू ये पूरा का पूरा। अब ये दोनों डायगोनल्स की लेंथ आ गई आपकी। आपको ए सी मिल गया, आपको बी डी मिल गया। अब फॉर्मूला होता है एरिया, एरिया ऑफ रोम्बस निकालना है ना आपको। अब यहाँ पे आप निकालेंगे एरिया ऑफ रोम्बस होता है half D one into D two. D का मतलब होता है डायगोनल, यानी पहला डायगोनल मल्टीप्लाई दूसरा डायगोनल, तो हाफ, तो एक डायगोनल है इसमें आपका फोर रूट टू और दूसरा डायगोनल है आपका सिक्स रूट टू। अब इन्हें सॉल्व करते हैं तो ये जो टू है ये इस फोर से कट रहा है, टू वन पे और टू टू पे। अब टू और सिक्स ये तो पूरे पूरे नंबर है, तो टू इंटू सिक्स। और ये जो रूट टू इंटू टू है, आपको पता होगा जब रूट में कोई दो नंबर होते हैं ऐसे रूट इंटू रूट होता है तो मल्टीप्लाई होकर वही नंबर आ जाता है। ये क्या हुआ, टू इंटू टू ही तो हुआ, तो टू का पेयर बाहर आ गया ना टू, तो root two into root two आपका टू बन जाता है। तो ये जो दोनों रूट टू है ये आपके टू के बराबर हो गए। अब इन्हें मल्टीप्लाई करते हैं, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर। अब इसमें कोई यूनिट तो दे नहीं रखी, लेकिन जो आपका एरिया होता है वो स्क्वायर में होता है ना, तो आप इसमें स्क्वायर यूनिट लिख दें, स्क्वायर यूनिट। अगर यहाँ पे मीटर होता तो आप स्क्वायर मीटर लिख देते, कुछ नहीं दिया हुआ तो उसकी जगह यूनिट लिख दें। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर टेन था। तो I hope आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और टेंथ क्लास का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.